एक जी आपने पूछा वाली जो बात करी, मतलब बुरा मत मानिए आपने उसके हमारा सवाल गलत लागे, बात यह होगी भाई वो हिस्सा बताने की। अगर या आपने के लागे साइंटिस्ट नु गया चीज पॉसिबल को नहीं, साइंस नु गया आप किसी का आगे का कुकर बता सको क्या होने लग रहा है। haryanvi life देखने वाले सारे दर्शकों ankit malik sultanpuriya की राम राम। हाल फिलहाल मोखरा धाम में मौजूद हाँ, वीडियो बहुत ज्यादा वायरल होने लग रही है, लेकिन मेन बात जो है मैंने ज्यादातर वीडियो में देखा नीचे कमेंट आने लग रहे थे कि भाई थोड़ा पर्सनल के बारे में पता करके आओ साध्वी जी के बारे में, भाई कहाँ से शिक्षा ली है, कहाँ से मतलब कि कौन गुरु है, तो सारी बात कराएं। सबसे पहले आदेश जी।
आदेश जी।
साध्वी जी आपकी जो है मैं बात करूं वीडियो एक तो एक लेके हर चैनल पर छोटा बड़ा हर चैनल पर वायरल होने लग रही है, जो जिसमें आप झाड़ा लगाते के है, दारू छुटवाने के सब प्रकार की, लेकिन बात जो है आपकी एक बहुत कम है। पर्सनली आपका बात करा तो गुरु कौन है आपका?
सोमनाथ जी।
सोमनाथ जी। बात करा आपने मतलब कि किस उम्र में जाके या जोग लेने वाली मन में आई या भक्ति वाला मन में आया विचार?
भक्ति तो जी मैं अठारह साल से कर रही हूँ, गद्दी लिए मेरे को साढ़े तीन साल हो गए हैं। मेरे गुरु तो शाम के पास के हैं और उनका नाम भी सोमनाथ ही है। और जोग मैंने लिया था आज से साढ़े तीन साल पहले, पर जोग इसको नहीं कहेंगे, मैंने खाली भगवा लिया है। और जोग तो मैं जब लूंगी जब अपने बच्चों की जिम्मेदारियों से मैं बिल्कुल अलग हो जाऊंगी, उसके बाद मैं पूरी तरीके से इस भक्ति में हो जाऊंगी। पर हाँ, ना तो मेरा अपने ससुराल से कोई मतलब, ना मेरा पीहर से कोई मतलब, मैं अपने डेरे में रहूँ और आराम से अपने बच्चे आते हैं उनकी करती हूँ और बस यही काम है।
जो आपने बताया आपके बच्चे भी है, मतलब आपने शादी भी करवाई होगी, तो इसी के मन में आई भगमा लेने के पीछे के वजह रही?
देखिए जी, भगवा लेने के पीछे ये वजह रही क्योंकि मैं खुद बाईस साल से बीमार थी और मेरा इलाज करने वाला इस धरती पे कोई नहीं था।
हाँ जी।
जति गुरु गोरखनाथ की मैं भक्ति करती थी, पर इतनी मतलब कि वो नहीं हो पाई क्योंकि गुरु बिना कोई काम होता नहीं है। फिर मेरे को तो शाम के पास मेरे गुरु जी के लेके गए, उन्होंने मेरे को ठीक किया, गुरु गोरखनाथ का हाथ दिया और हाथ देने के बाद गुरु जी ने ये वचन लिए थे कि अगर तू दुनिया की निस्वार्थ भाव से सेवा करेगी तो तो तू ठीक रहेगी, अगर तूने ये भक्ति और निस्वार्थ भाव से सेवा छोड़ दी तो फिर तेरा कोई समाधान नहीं होगा। इसलिए मैं दुनिया की सेवा करती हूँ और झाड़े लगाती हूँ, इससे कि कि और भी कोई ठीक हो तो उससे मैं भी ठीक रहती हूँ, इसमें चाहे मेरा पर्सनल स्वा-, स्वार्थ देख लो।
एक जी बात करा आपने भगमा और जोग में फर्क बताया कि आपने बे भगमा ले रखा है, तो आगे चल के जोग लेने की मन में है?
हाँ जी, जिस दिन मेरे बच्चे अपने पैरों पे खड़े हो जाएंगे उसी दिन मैं अपना जोग ले लूँगी।
इब आपने थोड़ी देर पहला कहा मने ना पीर ते कुछ लेना ना मतलब कि ससुराल ते कुछ लेना, फिर आप मैं को मने बच्चा की चिंता है।
बच्चे तो मैं ना मेरे पीहर के ना मेरे ससुराल के बच्चे मेरे हैं, मैंने अपने दम पे पाले हैं और अपने दम पे खड़ा किया है, इतना बड़ा जो कुछ किया है मैंने, तो मेरे बच्चों की जिम्मेदारी मेरे ऊपर है, तो बच्चों को तो मैं नहीं छोड़ूंगी चाहे कोई कुछ भी करे।
एक बात करें आपके बच्चे और आपके दाम पावे है?
हाँ जी, मेरा बेटा भी आता है, चौदह साल का मेरा बेटा है और सोलह साल की मेरी बेटी है, मेरे पास आते हैं स्कूल से, मैं छुट्टियां पड़ती हैं तब।
एक जो चीज हो है ये जग, जोग लेना भगमा लेना, ये मतलब कि यानी उम्र में मतलब शादी से पहला की चीज हो है, लेकिन आपने शादी भी कर ली, फिर बाद में कुकर मन जो है डाइवर्ट होया इन चीजा में।
देखिए जी, भक्ति तो मैं पाँच साल छः साल की थी जब मैंने हिंदी पढ़नी सीख ली थी, तो मैंने रामायण और गीता पाँच पाँच छः छः बार पढ़ दी थी। भक्ति तो शुरू से ही थी, अरे तो कुछ पीछे पिछले जन्म के गुण होया करें, अगर भाई ये है वो है। उसके बाद जति गुरु गोरखनाथ की मैंने दो हज़ार सात से जति गुरु गोरखनाथ और जहरवीर की भक्ति शुरू की थी। दो जोत चासिया करती, घी मिल गया तो घी, पानी मिल गया तो पानी, जी सभी मेरा ब्योंत बना उसा मन तेल मिल गया तो तेल चास दी। एक के दीवे में चासिया करती, ब्योंत ना था इतना कि भाई अलग अलग दीवा कर लिया, अलग अलग घी चास दे। तो उसके बाद भक्ति में मन चलता गया और बाबा से जो मांगा वो बाबा ने मेरे को दिया। हाँ, तबीयत मेरी जरूर खराब रहती थी, पर जो भी मांगा बाबा से कि भाई बाबा ये होना चाहिए वो होना चाहिए, तो सारे काम हुए जो कि सच्चे मन से मांगे। तो बाद में सोचा, फिर मैं और ज़्यादा तबीयत खराब रहने लगी, मेरी तबीयत ठीक नहीं हुई, फिर मेरे गुरु के पास ले गए। जब गुरु ने बताया कि भाई गोरखनाथ की भक्ति और धूना लगाएगी ना तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी, ये काम इससे करा दो। जब मेरी माँ ने मेरे को परमिशन दी थी और मेरे भाई ने, उसके बाद मैंने काम चालू किया और मेरे को अच्छा भी लगता है भक्ति करना।
एक बात करा, मतलब कि आप इतना अच्छा काम करने लग रहे हो, लोगों ने ठीक करो, किसी की शराब छुटवाओ, किसी की बीमारी ठीक करो, फिर भी आपका नाम, आपका नाम भी विवाद में कुकर जुड़ गया था जी बीच में।
ये भाई भाई बात कोई ऊपर ना चढ़ाएगा तो टांग खींचनी है तो नीचा ना पावेगा, ठीक है। और ऊपर न चढ़न को मतलब ये हर चीज में सीधी करनी पड़े। ए गृहस्थी छोड़ दी, गृहस्थी छोड़ कर अपना बड़ी सारी लाल गद्दी लगा ली, लाल गद्दी लगा के उस पर बैठ का झाड़े लगाने शुरू कर दिए। जिसका पहला नंबर लाना चाहता उसने ग्यारह हजार रुपये दो, वो जो थोड़ी देर में लेगा वो अपना भाई पाँच सौ दे, पाँच हजार दे दो, और जो दो तीन घंटे वेट कर सका है वो पाँच सौ रुपये दे दियो। वो अपना बस की कोनी भाई। भीड़ आ गई, दस बीस आदमी इकट्ठे हुए, अपन झाड़ा लगा दिया निकाल दिया। घनी भीड़ आ जाए तो लगातार मेरे हाथ चौबीस, ये लगा लो चौबीस घंटे में सोलह घंटे में रात में चला करते मोखरा धाम में, और उसकी वीडियो भी है। तो आप तो किसी का दौरे की मिलिया नहीं करा करते। हाँ, भक्ति करने में जो मन को शांति मिलती है ना, वो किसी चीज में ना है।
एक साध्वी जी बात करा, मतलब रे जो भगतावे है उनके गले नू तो नहीं होता कि भाई पाँच सौ रुपये तो फीस लागेगी या फिर इतने रुपये फीस लागेगी, कुछ नू फिक्स हुआ है?
देखिए जी, कोई फीस नहीं है। हाँ, प्रसाद कोई खरीदेगा तो भाई उसका तो पैसा देना पड़ेगा, मन है बात, तो प्रसाद का ही पैसा लिया जाए।
बिल्कुल बिल्कुल जी,
बाकी का तागा है, तागा कोई खरीद रहा है तो भाई दुकान वाले की अपनी अलग दुकान है, तो वो तागा मोल लेकर आता होगा तो वो मोल ले बेचेगा और क्या करेगा।
बिल्कुल जी।
तो ये बात है।
एक जो आपने अपने गुरु की बात बताई, तो गुरु जी के पास अब भी जाओ?
नहीं, मैं अपने गुरु के पास नहीं जाती। क्यों नहीं जाती उसका भी कारण बताऊंगी कि मेरे गुरु हैं जो, जब से मेरी वीडियो वायरल हुई तो वो डर गए कि कभी नाथ पंथ के लोग या कोई साधु या मठ के साधु हमारे ऊपर कोई ऑब्जेक्शन ना उठा दें कि भाई आपने लेडीज को गोरखनाथ का नाम क्यों दे दिया, ये कर दिया वो कर दिया। तो वो डर गए, तो उन्होंने अपना नाम मीडिया के सामने लाने से बंद कर दिया। पर मैं मीडिया को बताती हूँ कि वो मेरे गुरु हैं, चाहे वो मेरे को अपनी चेली मानने चाहे ना माने। दूसरी बात, गुरु के पास इसलिए नहीं जाती क्योंकि वो मेरे से कहता है कि तू मेरे पास आएगी कभी तेरे पास तेरे साथ साथ मीडिया आ जाए और पता चल जाए कि भाई इसका गुरु ये है। गांव का नाम भी बता सकूँ मैं, पर भाई वो इस चीज़ से नाराज है तो कोई बात नहीं, नहीं बताऊंगी।
बिल्कुल। एक जो बात आपने बिल्कुल पॉइंट वाली बात की, जो गोरखनाथ जी का नाम लिया आपने, फिर लेडीज का, या कहीं ना कहीं वो का आखिर भाई गोरखनाथ जी जो है पुरुष में ज्यादा वो है, तो इसकी कुछ स्पष्टीकरण देना चाहोगे?
गोरखनाथ जो बाबा थे, जति गुरु गोरखनाथ, उनकी माता कौन थी?
आपको पता है?
ना जी।
नहीं पता ना? उनका जन्म गोबर से हुआ था, उनकी पालनहार धरती माता थी, ठीक है। उनकी माँ सरस्वती थी जिसने की भभूत कूड़ी में डाल दी थी, तो वो भी औरत ही होगी, औरत होगी ना।
बिल्कुल जी, बिल्कुल
माता ज्वाला थी, वो भी औरत ही होगी ना। तो फिर औरत का क्यों? और कौन सा ऐसा मेरे को कोई आदमी ये बता दो कि उस ग्रंथ में लिखा है कि गोरखनाथ की उपासना लेडीज नहीं कर सकती, मैं मान लूंगी, मैं छोड़ दूंगी ये भक्ति।
बिल्कुल जी, बहुत बढ़िया जो साध्वी जी ने एक पॉइंट रखा अपना आगे। इसके अलावा साध्वी जी बात करा जो अपने किस दिन किस चीज के झाड़े लगे हैं।
भाई जो निसंतान महिलाएं हैं वो सोमवार को आए 9 से 12, एक अनार एक सेब 12 केले गुच्छे में जुड़े हुए लेके आए और लाल या हरी चुन्नी ओढ़ के आए, ठीक है। जो बीमारियों से ग्रसित हैं लोग वो मंगलवार को सुबह 6 से शाम 4 बजे के बीच में आए और बृहस्पतिवार को भी सुबह 6 से शाम 4 बजे के बीच में आए और शनिवार को 9 से 12 पूछा रहेगी जिसको बुझा भी कहते हैं, और रविवार को सुबह 6 से 10 बीमारियों का झाड़ा रहेगा, 10 से 4 तक, अ, नशे का झाड़ा रहेगा। तो जो भी आना चाहता है वो आ सकता है। और बृहस्पतिवार को ही दारू छोड़ने वाले जो तागा बनवाने आते हैं वो बृहस्पतिवार को आ जाए, उनका तागा बन जाएगा।
एक जी आपने पूछा वाली जो बात करी, मतलब बुरा मत मानियो आपने उसके हमारा सवाल गलत लाग गए। बात यह होगी भाई भविष्य बताने की, अगर या आपने के लागे साइंटिस्ट नु गया चीज पॉसिबल को नहीं, साइंस नु गया आप किसी का आगे का कुकर बता सको क्या होने लग रहा है।
हम्म। ना तो मैं भाई आगे का बताऊं किसी का कि भाई क्या होने लग रहा है, और ना मैं पीछे का बताऊं। अपना जो चीनी लेकर आया हूँ बाहर का घर है, उस चीनी में मैं 4 दाना ठा के देखा करूँ, आंख बंद करके जो मैंने दिखा वो अगला तो बता दिया करूँ, झूठ है तो अगला मेरा मुंह पका जाएगा और सच है तो अगला बता जाएगा। बस इतनी मैंने पूछा हुआ।
पूछे की बात करें तो बात तो यह है, आप उनका यह बता दो कि भाई आपके साथ यो उसका यो होगा।
आंख बंद करके जो कि दिखा है ना भाई, आंख बंद कर ली उस टाइम दिख गया कि भाई इसके घर में करवाया हुआ है। मैं इतनी बताया करूँ तेरे घर में ओपरा है या करवाया हुआ है या ये बीमारी डॉक्टर की है, तो अपने डॉक्टर का दिखाओ। बस इस तरह 3 सवाल के अलावा मैं किम जवाब भी नहीं दिया करूँ। अगर भाई तड़का तेरी मौत हो जाएगी या तेरा कोई ट्रैक्टर लेकर आओगे तो तड़का गाड़ी लेकर आओगे, तेरी गाड़ी का ये स्प्रिंग टूटा पड़ा है, अपना बस की को नहीं है फंड करना। आप तो ये बताया करें तेरे घर में बीमारी डॉक्टर की है या शाना की है, अपना वो तो इलाज करवा ले बस।
बिल्कुल जी। साध्वी जी एक बात हो, ओपरी पराई भूत, इन चीजा ना आप मानो हो?
हाँ भाई मैंने देखा होगा, मैं मन मन बचपन से भूत दिखा है।
कुक या वह बात है कि भाई आदमी जब मरे जाए है वो चेनिया में जाले है तो उसकी आत्मा को
जिसकी आकस्मिक मृत्यु होगी उनसे मान लो किसी की आकस्मिक मृत्यु होगी तो उस इंसान की जब तक जून पूरी ना होगी जब तक तो भटकता ही रहेगा, मुक्ति नहीं होगी जब तक तो भटकता ही रहेगा। भटकेगा कहाँ, धरती पे ही तो रहेगा।
बिल्कुल जी, बिल्कुल।
फिर क्यों, अ, ये सब दुनिया भर में ये फंड चल रहे हैं तो फिर क्यों चला रखे हैं? फिर तो मुक्ति हो जाए सबकी, पर को नहीं होया करे। किसी की मन में इच्छा रह जाए ना उस आदमी की, जब तक वह इच्छा पूरी ना होगी जब तक वो धरती पे ही रहेगा वो।
तो एक बात करें, अगर किसी की आत्मा भटके जाए तो उसके परिजन चाहे तो उसकी मुक्ति संभव है?
हाँ
कोई उपाय?
उपाय तो वो आओगे जब बताऊंगी, क्या मैं आपके बताऊंगा, नहीं लंबी बात है या तो।
<laughs> तो साध्वी जी अगर कोई आना चाहे है एक बार अपने धाम के कॉन्टेक्ट नंबर और बता दो।
आपने मुक्ति की बात पूछी है ना, शॉर्टकट में एक बात बताती हूँ।
हाँ जी।
बात तो काफी लंबी है पर मैं कहना चाहूंगी जिसके परिजन के सामने आ जाता है कि भाई हमारे घर के की मुक्ति नहीं हुई है, जो आकस्मिक मौत में गया है, तो वो अपने भाई गंगा जी जाओ, कहीं भी जाओ, अपने पिंडदान करके आओ, उसका कुछ दान पुण्य करो अपने गंगा जी पे जाकर, और उसके बाद इसकी मुक्ति हो जाएगी, कुछ संभव पॉइंट हो जाए कि भाई हाँ मुक्ति हो जाएगी। उसके बाद एक बात और कहना चाहूँगी, जो हमारे धाम के कॉन्टैक्ट नंबर पूछे आपने, नब्बे पचास बयालीस निन्यानवे चौरानवे निन्यानवे छियानवे पंद्रह छियानवे तिहत्तर, ये हमारे धाम के कॉन्टैक्ट नंबर है।
हाँ जी।
जो भी संपर्क करना चाहे वो कर सकता है। पाँच मई से गोरखनाथ जी का जन्मदिन है बाबा का, उस दिन से मेरी धूणे की तपस्या शुरू हो रही है। जो आना चाहे वो आ सकता है। गांव मोखरा, जिला रोहतक।